नमस्कार, मैं हूं अंशिता। जम्मू कश्मीर के राजौरी में देश के लिए जान गंवा चुके शहीदों की चिता अभी ठंडी भी नहीं हुई कि मोदी हवा में उड़ने लग गए। कितने अफसोस के साथ ये बात कहनी पड़ रही है कि हमारे प्रधानमंत्री का ध्यान सिर्फ इवेंट पर रहता है। ये वो समय है जब देश में एक साथ दो रुला देने वाली, दिल झकझोर कर रख देने वाली घटनाएं हमारे सामने हैं, लेकिन मोदी जी फोटोशूट करवा रहे हैं। ये बात हम यूं ही नहीं कह रहे हैं, बल्कि ये स्क्रीन पर दिख रहा वीडियो इस बात का जीता जागता सबूत है। जरा सोचिए, एक तरफ पांच परिवारों ने अपने बेटों को खोया है, उन परिवारों में मातम पसरा हुआ है। इन पांच शहीदों में से एक की दो हफ्ते बाद शादी थी, दूसरे के घर वाले उसके लिए दुल्हन खोज रहे थे, एक के पिता किसान हैं तो एक का भाई पहले ही शहीद हो चुका है। जरा सोचिए कि इन शहीदों की उम्र क्या ही रही होगी, इनके घरों में इस समय क्या माहौल होगा। इन शहीदों की जान जाने से सिर्फ ये पांच परिवार ही नहीं बल्कि पूरा देश दुखी है। देश में मायूसी है, लेकिन मोदी जी के चेहरे पर एक रत्ती की शिकन नहीं है। शिकन तो छोड़िए, वो तो अलग-अलग एंगल से फोटो खिंचा रहे हैं, तेजस में बैठकर ऊपर से हाथ हिला रहे हैं। मोदी ने इस कार्यक्रम में जाने का समय तो निकाल लिया, लेकिन बेहद ही अफसोस के साथ बताना पड़ रहा है कि इन शहीदों के लिए मोदी इतना भी समय नहीं निकाल पाए कि ट्वीट करके श्रद्धांजलि ही दे देते। इनके घर जाना तो दूर की बात है, छोड़ ही दीजिए। उनके ट्विटर हैंडल पर मथुरा की तस्वीरें हैं, राजस्थान चुनाव की तस्वीरें हैं, मध्य प्रदेश चुनाव प्रचार की तस्वीरें हैं, वीडियो हैं, यहां तक कि हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के कार्यक्रम की भी तस्वीरें हैं, वीडियो हैं, लेकिन शहीदों के लिए एक शब्द भी नहीं है। देश के पांच जवान शहीद हो गए, उस पर अफसोस और दुख जताने के बजाय मोदी जी तेजस की उड़ान को एंजॉय कर रहे हैं। ट्वीट करके कह रहे हैं कि तेजस भारत का गौरव है, 140 करोड़ भारतीयों की ताकत और कौशल का प्रतीक है। अब लोग पूछ रहे हैं कि मोदी जी भारत के उन पांच गौरव का क्या जिन्होंने देश के लिए अपनी जान गंवा दी। यही नहीं, लोग ये भी पूछ रहे हैं कि उन 41 मजदूरों का क्या जो 15 दिन से सूरज की किरण देखने को तरस रहे हैं और आप बादलों से बातें करने में लगे हुए हैं। उत्तराखंड के उत्तरकाशी में फंसे उन 41 मजदूरों और उनके परिवारों की हालत का क्या मोदी जी, जिनकी उम्मीद अब धीरे-धीरे टूट रही है। उनके विश्वास का ये सिला दे रहे हैं आप कि वहां जाना तो दूर, उनके लिए एक ट्वीट तक नहीं कर रहे हैं।
आप ही ने कहा था ना कि मोदी है तो मुमकिन है, तो मोदी जी 15 दिन से टनल में फंसे मजदूर को निकालने में अभी तक असफलता क्यों मिल रही है? फंसे हुए मजदूर और उनके परिजन इस आस में हैं कि हवाई जहाज से अब एक और नई मशीन आएगी। मशीन का तो पता नहीं, लेकिन आप गगन की सैर पर जरूर निकल गए। उन मजदूरों के परिवारों के बारे में कौन सोचेगा? उनके गांव वालों के बारे में कौन सोचेगा जिनकी निगाहें इस समय सिर्फ टनल पर टिकी हैं कि कब उनके लोग बाहर आएंगे, उनके घर की दिवाली जो नहीं बन पाई वो कब बनेगी। ये वो सवाल हैं जो मोदी के इस वीडियो के सामने आने के बाद खड़े हो गए हैं। गुस्साए लोग सवाल पूछ रहे हैं कि देश में दो इतनी बड़ी और दर्दनाक घटनाएं हुई हैं और आप अभी भी सिर्फ मुस्कुराते हुए तस्वीरें खिंचाने में व्यस्त हैं। दरअसल मोदी ने हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के एक कार्यक्रम में शिरकत की थी। इसके बाद उन्होंने बेंगलुरु में लड़ाकू विमान तेजस में उड़ान भी भरी थी। इसका वीडियो उन्होंने अपने ट्विटर हैंडल पर साझा करते हुए लिखा था कि तेजस पर सफलतापूर्वक उड़ान पूरी की, ये अनुभव अविश्वसनीय था जिसने हमारे देश की स्वदेशी क्षमताओं में मेरे विश्वास को काफी हद तक बढ़ा दिया और हमारी राष्ट्रीय क्षमता के बारे में मुझ में नए सिरे से गर्व और आशावाद की भावना पैदा की है। अब मोदी के इसी ट्वीट ने उनकी हर तरफ फजीहत करवा दी है। हालांकि इसमें कोई आश्चर्य की बात नहीं है, विपक्ष तो हमेशा ही मोदी पर इस तरह के आरोप लगाता है। अभी हाल ही में प्रियंका गांधी ने कहा था कि जहां इन्हें आगे आकर अपनी जिम्मेदारियां उठानी होती हैं, जहां इन्हें अपनी जिम्मेदारियां उठानी चाहिए, उन मुद्दों से नजरें चुराते हैं, लेकिन जहां इन्हें क्रेडिट लेने का मौका मिलता है वहां सबसे पहले पहुंच जाते हैं।
सारी मीडियाबाजी करते, इवेंट करते, अगर हम जीतते तो। तो मोदी जी जब इस तरह की चीजों में पहुंच सकते हैं जहां हमारा मान सम्मान बढ़ रहा है, जहां देश की टीम अपनी मेहनत कर रही है, अरे वो तो उन्होंने मेहनत की है ना, वो मेहनत कर रहे हैं, आगे बढ़ रहे हैं, वहां पहुंच सकते हैं। लेकिन जब संकट होता है तो वहां नहीं पहुंचते।
वापस आते हैं मुद्दे पर, तो जब पूरे देश की निगाहें उत्तरकाशी में फंसे मजदूरों पर टिकी हुई हैं, एक एक पल उन मजदूरों और उनसे जुड़े लोगों के लिए काटना मुश्किल हो रहा है। वहीं दूसरी तरफ पांच शहीदों की जान जाने से पूरा देश शोक में डूबा हुआ है, हर किसी की आंखें नम हैं। ऐसे समय में हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी हवा में उड़ रहे हैं, बाकायदा ड्रेस में फोटोशूट करवा रहे हैं और तो और उसको पोस्ट भी कर रहे हैं, जैसे ये प्रधानमंत्री नहीं अभिनेता हों। अब लोग पूछ रहे हैं कि क्या यही है देश के लिए प्रधानमंत्री का कर्तव्य? तो इस वीडियो में इतना ही। आपसे अनुरोध है यूट्यूब पर हमारे चैनल Article19 India को सब्सक्राइब कीजिए, फेसबुक पर लाइक कीजिए, कमेंट करके बताइए आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा। आने वाले दिनों में हम और किन मुद्दों पर वीडियो बनाएं ये भी जरूर बताइएगा। ट्विटर हैंडल है Article19_India, इसे भी फॉलो कर लीजिए। नमस्कार।